हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए Lemon Grass का पौधा और इस पौधे का डोरमेंसी पीरियड लगभग ख़त्म हो गया है और ये समय प्रूनिंग और रिपोर्टिंग का बहुत ही सही है। तो फ्रेंड्स, मैं इनकी प्रूनिंग करूँगी। और ये देखिए जो है एक ही टहनी में ऊपर की तरफ लगे हुए हैं इनकी बीज, देखिए। तो फ्रेंड्स, इनकी बीज को मैं पहली बार देखी हूँ, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो देख लीजिए। और ये पूरी तरह से पक चुके हैं। तो फ्रेंड्स, इनकी बीज से भी हम नया पौधा ग्रो कर सकते हैं, देखिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप लगाना चाहते हैं तो नर्सरी से भी लाके लगा सकते हैं, या फिर कहीं भी ये पौधा दिखे तो एक छोटा सा जो है पौधा ले आइए, उनमें जड़ रहनी चाहिए। थोड़ी सी अगर जड़ रहेगी ना तो बिल्कुल आराम से लग जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। और लगाना भी ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स, मैं इनकी बीज से भी नया पौधा तैयार करने की कोशिश करूँगी। तो फ्रेंड्स, आज मैं इनकी प्रूनिंग करूँगी। वैसे विंटर सीजन में तो मैंने इन्हें खाद वगैरह कुछ भी नहीं दिया, थोड़ा बहुत पानी दे देती थी, फिर उसके बाद जो है इन्हें उसी तरह से छोड़ दी थी। लेकिन अब जो है इन्हें खाद और इनकी प्रूनिंग, इनकी रिपोर्टिंग करना बहुत ही ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, रिपोर्टिंग तो नहीं करूँगी, लेकिन इनकी प्रूनिंग ज़रूर करूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप इसे लगाना चाहते हैं तो लगा लीजिए। और ये देखिए, मैं सबसे पहले इनकी बीज को जो है कट करके निकाल लेती हूँ, ताकि मैं इनसे नए नए पौधे तैयार कर सकूँ। तो फ्रेंड्स, इनकी बीज को जो है देखिए हमने कट करके निकाल दिया और इन्हें जो है बहुत ही अच्छी तरह से सहेज के रखेंगे ताकि ये इधर उधर बिखरे ना। देखिए तो फ्रेंड्स, ये जो पौधा आप देख रहे हैं ना, आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर है, इसलिए मैं कह रही हूँ अगर आप नहीं लगाए हैं तो लगा लीजिए। और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है फ्रेंड्स। मेरे पास भी नहीं था, मैं कई दिनों से तलाश में इनकी थी, नर्सरी में भी पता किया नहीं मिला, इसलिए मैं जो है कोई भी मेरे यहाँ आता था तो मैं कह देती थी। तो फ्रेंड्स, संजोग से एक लोगों ने मुझे दिया और मैंने लगा लिया। तो फ्रेंड्स देखिए, एक पौधा लगाने के बाद जो हमारा जो टीन का कंटेनर है पूरा भरा हुआ है। तो फ्रेंड्स, अब जो है मैं इनकी प्रूनिंग कर देती हूँ और इनमें से खुशबू बहुत ही अच्छी आ रही है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, इस समय जो है प्रूनिंग और रिपोर्टिंग करना बहुत ही ज़रूरी होता है इस पौधे के लिए। अगर आप छोटे से गमले में लगाए हैं तो चेक कर लीजिए कहीं उसमें ज़्यादा जड़ तो नहीं बनी है। अगर ज़्यादा जड़ बनी है तो फ्रेंड्स उनकी रिपोर्टिंग कर दीजिए, बड़े से पोट में लगा दीजिए। जैसे कि आप देख रहे हैं मैंने बड़े से टीन में लगाया ताकि इसमें पड़े रहें। अगर मैं छोटे से गमले में लगा देती फ्रेंड्स तो मुझे रिपोर्टिंग करना बहुत ही ज़रूरी हो जाता, क्योंकि इनकी जो जड़ है ना बहुत जल्दी फैलती रहती है। ये देखिए जो है, तो इनकी सूखी पत्तियों को भी हम नहीं फेंकेंगे, चाय में यूज कर लेंगे। और ये हमारा हमेशा साथ देते हैं जब से लगे हैं। कोरोना काल में तो इनकी रेगुलर चाय हमने पिया और हम भी पिए, हमारे पड़ोसी भी अच्छी खासी जो है चाय बनाकर पीते थे। ये देखिए, तो फ्रेंड्स इनकी पत्तियों को हम नहीं फेंकेंगे, चाय में यूज कर लेंगे। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है, मैं आपको क्या बताऊं। ये देखिए, तो पेड़ पौधे लगाए हैं तो कटाई छटाई ज़रूरी होता है, है ना। तो मेरा दिमाग इस पौधे के ऊपर गया, मैंने सोचा कि चलिए जो है अब इनकी थोड़ा सा प्रूनिंग कर देते हैं, क्योंकि अब ज़रूरी भी है। ये देखिए, तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि इनकी चाय बनाकर पीने से जो है सिर के दर्द, जोड़ों के दर्द और खांसी, जुकाम, बुखार में भी राहत होती है और जी मिचलाना, पेट के दर्द में भी बहुत ही ज़्यादा लाभदायक होता है पौधा। तो फ्रेंड्स, इसलिए जो है मैं रेगुलर ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करती हूँ, जब भी चाय बनती है तो लाल चाय तो ज़्यादा पसंद करते हैं, तो उसमें ये मिलाकर जो है पीते रहते हैं और बहुत ही बढ़िया है फ्रेंड्स। इसलिए मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप लोग नहीं लगाए हैं तो लगा लीजिए और देखिए इनका कमाल, क्योंकि फ्रेंड्स ये Lemon Grass जो है एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटीसेप्टिक गुणों से भरपूर है, इसलिए मैं आप लोगों से बार बार रिक्वेस्ट कर रही हूँ। ये देखिए हमने जो है इन्हें कट करके छोटा कर दिया। तो फ्रेंड्स कोई बात नहीं है, इतना छोटा बहुत है। और आपको बता दूँ कि ये जैसे ही ज़्यादा गर्मी पड़ने लगेगी वैसे ही जो इनकी अच्छी खासी ग्रोथ होने लगेगी। और अब जो है हम इनकी मिट्टी की जो है गुड़ाई कर देते हैं। ये देखिए जो है इतना निकला हुआ है, देखिए। तो फ्रेंड्स इसे हम यूज कर लेंगे चाय में। तो चलिए जो हम इनकी मिट्टी की थोड़ा सा गुड़ाई कर लेते हैं। मिट्टी भी बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो चुकी है, देखिए। तो बहुत ही सावधानी से जो हम इनकी मिट्टी की गुड़ाई कर लेंगे, नहीं तो जो ये सरपत है ना फ्रेंड्स फाड़ लेगा। देखिए। तो फ्रेंड्स अगर आप लगाए हैं तो इनकी प्रूनिंग कर दीजिए, या फिर छोटे से पॉट में लगाए हैं तो रिपोर्टिंग कर दीजिए अच्छी तरह से, और इन्हें खाद पानी दे दीजिए ताकि जो है इनकी ग्रोथ अच्छे से हो सके और ये फिर से हरे भरे हो जाएं। तो थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है क्योंकि इनकी मिट्टी बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो चुकी है और विंटर सीजन तक जो है इन्हें कुछ भी खाद वगैरह नहीं मिला, और अब जो है इन्हें खाद पानी देना ज़रूरी है। ये देखिए मैं इनकी अच्छी तरह से गुड़ाई कर देती हूँ। और मैं शुरू में ही जो है इन्हें बड़े से टीन के डिब्बे में लगाई ताकि जो है बार-बार मुझे इनकी रिपोर्टिंग न करना पड़े। ये देखिए तो फ्रेंड्स इनकी मिट्टी की हमने गुड़ाई कर दी और मिट्टी भी ज़्यादा सख्त नहीं है, भुरभुरी मिट्टी है, कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड्स। और अब मैं इनमें खाद देने जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स खाद कोई भी दे सकते हैं, जैसे गोबर की खाद हुई, वर्मी कंपोस्ट हुआ, पत्तियों की खाद हुई, तो कोई भी खाद आप दे सकते हैं। तो फिलहाल ये देखिए वर्मी कंपोस्ट थोड़ा सा बचा हुआ है, तो मैंने कहा कि चलिए जो इसी को हम दे देते हैं, ये तो इधर उधर गिर जाएगा। ये देखिए तो फ्रेंड्स एक दो मुट्ठी जो है हम बिल्कुल आराम से इनमें डाल देंगे। तो फ्रेंड्स ये भी काम बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर मैं इनकी प्रूनिंग नहीं करती तो ये अच्छी तरह से ग्रोथ नहीं कर पाएंगे और फिर से जो है इसी तरह रूखा सूखा पड़े रहेंगे। और ये देखिए मैं इनमें जो है अच्छी तरह से पानी भी दे देती हूँ। और इस टीन में जो है बड़े बड़े होल भी हमने बना रखा है ताकि एक्स्ट्रा पानी जो है छनकर बाहर निकल जाए। तो फ्रेंड्स हमने इनकी प्रूनिंग कर दी और थोड़ा सा देखभाल भी कर दी। और हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय।